Hello guys, welcome back to my new blog. आप लोग कैसे हो? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो गाइस आज जो है ना jitiya है, हमारे गांव में ये फेस्टिवल हम लोग मनाया जाता है, हमारे घर में भी मनता है। तो मैं नहीं करती हूँ ये व्रत, ये जो jivitputrika vrat कहते हैं ये बच्चे के लिए किया जाता है। तो ये व्रत मैं नहीं करती हूँ क्योंकि ये व्रत बहुत ही कठिन है। तो दोस्तों आज जो है ना जो व्रत ये लोग करते हैं ना, तो आज की कुछ स्पेशल थाली होती है, खाना होता है, तो वो मैं आप लोग के साथ आज शेयर करने वाली हूँ। और मैं भी बनाती हूँ खाना वगैरह सब कुछ बनाती हूँ, प्रसाद भी चढ़ाती हूँ, लेकिन व्रत मैं नहीं करती हूँ क्योंकि व्रत मेरे से इतना कठिन पर्व हो नहीं पाएगा, क्योंकि 24 आवर से भी ज़्यादा बिना पानी का रहना होता है, ये निर्जला व्रत है होता है, तो मैं नहीं कर पाती हूँ। तो आज मैंने क्या-क्या बनाया है, कुछ स्पेशल चीज़ बनती है आज, तो क्या-क्या बनाया है आप लोग को मैं दिखाऊंगी, आप लोग वीडियो में कंटिन्यू रहिए।
दोस्तों देखिए मैं बना रही हूँ झिंगली और चना दाल की सब्जी और टमाटर और कुछ मसाला बेसिक में डाल के रखी हूँ कटोरी में। तेल में जीरा डाल के ये मसाला को डाल दूँगी और ये मसाला जब भून जाएगा तो चना डाल दूँगी, चना दाल भून लूँगी। उसके बाद झिंगली जो मैं काट के रखी हूँ लंबे पीसेस में वो भी डाल दूँगी। तो ये जो चना दाल है ना, ये रात भर मैंने भिगोया था ताकि सॉफ्ट हो सके और पक सके अच्छे तरीके से। और ये सब्जी इसी तरीके से बनती ही है हमारे गांव में। झिंगली और चना दाल की सब्जी ज़रूर बनती है jitiya में। और अगर चना दाल नहीं भी बनाते हैं तो झिंगली तो मस्ट ही है बनाना। झिंगली को किसी भी सब्जी में, दाल में एक झिंगली भी काट के ज़रूर डालते हैं आज के दिन। पता नहीं झिंगली खाना कहते हैं अच्छा होता है आज के दिन, और बनाना भी। तो मैं सोची बना लेती हूँ क्योंकि मम्मी ने बोला था कि बना के खा लेना, क्योंकि ये तो बच्चे का पर्व होता है और मैं मम्मी के पास हूँ नहीं, तो मम्मी बोलती है क्या कि मैं अकेले खाती हूँ यहाँ अच्छा नहीं लगता है, तो तू वहाँ बना लेना। तो मैं जैसे बोलती है हर चीज़ में बना लेती हूँ। और गैस मैं व्रत नहीं कर पाती हूँ, मैं व्रत नहीं रखती हूँ, बस मम्मी जो बोलती है नहाए खाए के दिन ये सब मैं खाना बना कर खाती हूँ। और जिस दिन व्रत करते हैं उस दिन जो है ना मैं सुबह से ही सुबह उठ के प्रसाद चढ़ा के गुरु महाराज को प्रणाम कर लेती हूँ, फल और मिठाई चढ़ाकर बस, और मैं व्रत नहीं करती हूँ। और ये देखिए झिंगली इतना ज़्यादा पानी छोड़ दिया था और एकदम ही पक गया ये सब्जी, और बहुत ही टेस्टी सब्जी बनी थी, बिना लहसुन प्याज की ये सब्जी है और बच्चे लोगों को भी बहुत ही पसंद आया था। और ये देखिए खाना में क्या-क्या बनाई हूँ, मैं सारा वीडियो तो शूट नहीं कर पाई क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाता। तो देखिए मैं कढ़ी बनाई हूँ, कढ़ी पकौड़े मस्ट है, आज बनता ही है। और ये है घिया की सब्जी, सुबह हस्बैंड को दिया था लंच में, तो थोड़ा सा बचा हुआ है। और चना और झिंगली की सब्जी जैसा कि आपको मैंने दिखाया ये सब्जी है।
और चावल बनाऊंगी, मीन्स चावल बन चुका है, और पकोड़े बनाऊंगी। पकोड़े बनता ही है, पकोड़े, चिप्स, पापड़ जो भी है आप तल के खा सकते हो। तो देखिए मैं कुछ काट के रखी थी, जैसे कि आलू और घिया, और कुछ सलाद भी काट के रखा था, सेब वगैरह। तो घिया और आलू मैं कट करके रखी हूँ पहले से ही, बस बेसन घोल के पकोड़े बना दूँगी, तल लूँगी। और ये देखिए बेसन भी ख़त्म हो गया था तो बेसन मैं डब्बे में डाल दूँगी। और उसके बाद बेसन में मैं ज़्यादा कुछ नहीं डालती हूँ, सिंपल ही बनाती हूँ, नमक, हल्दी और अजवाइन, बस यही डाल के मैं बना दूँगी, तल लूँगी पकोड़े के, आलू और घिया की पकोड़े। मेरे पास यही था तो मैं यही बना ली, क्योंकि प्याज का तो बनाएंगे नहीं, तो यही मेरे पास थी सब्जी तो मैं इसी का बना दी। और खाने में अच्छा लगा था पकोड़े। और आपको पता ही है कि पकोड़े तो पकोड़े अच्छा लगता ही है सबको गरम गरम। तो अभी मैं सबको खाना दूंगी बच्चे लोग को, और मैं भी खाऊंगी। और आप लोग कैसे ये व्रत मनाते हो और क्या-क्या बनाते हो, आप लोग कमेंट करना, बताना। और हमारे इधर जो है ना मड़ुआ की रोटी भी बनती है, लेकिन मैं नहीं बनाती हूँ क्योंकि बच्चे लोग खाना नहीं चाहते हैं, इसीलिए मैं नहीं बनाई हूँ। मड़ुआ मीन्स वही रागी की रोटी कभी-कभी मैं बना लेती थी, लेकिन आज मुझे बनाने का भी मन नहीं है और बच्चे खाना भी नहीं चाहते हैं। और अभी दोपहर में हम लोग रोटी नहीं, सिर्फ चावल ही खाते हैं। और ये देखिए पकौड़े मैं तल लूँगी, उसके बाद कुछ जो चिप्स पापड़ मेरे पास बच में की रखे हुए थे घर पे, वही मैं तल लूँगी और फिर थाली में तैयार कर लूँगी। और ये देखिए पकौड़े क्रिस्पी बनकर तैयार है। और पता ही है आपको कि पकौड़े तो बहुत ही टेस्टी लगता है, चाहे किसी भी चीज़ की हो, क्योंकि पकौड़े का एक अलग ही टेस्ट होता है। और दोस्तों ये वीडियो आप लोग के पास थोड़ा लेट जाएगा क्योंकि मेरी तबीयत जो है ना बहुत ख़राब हो गई थी, मीन्स वही सर्दी जुकाम जो मौसम चेंज हो रहा है इसी वजह से, और फीवर वगैरह भी। और दवाई मेडिकल से मेरे हस्बैंड लाए थे तो वो दवाई जो है बहुत पावरफुल थी, मैं उठ भी नहीं पा रही थी, इसी वजह से मैं वीडियो अपलोड ही नहीं कर पा रही थी। जो शॉर्ट्स वगैरह था तो शाम को मैं किसी तरह अपलोड कर लेती थी, लेकिन लॉन्ग वीडियो तो मैं, मुझे हिम्मत ही नहीं थी कि मैं अपलोड कर सकूं। और अब थोड़ी सी तबीयत ठीक है तो मैं सोची चलो लॉन्ग वीडियो अपलोड करते हैं जो पेंडिंग पड़ा हुआ है, तो वह इसीलिए मैं आज अपलोड कर रही हूँ। और ये देखिए ये जो है ना चिप्स मेरे पास रखे हुए थे तो मैं इसको तल ली हूँ। और साबूदाना के पापड़ था मेरे पास तो साबूदाना का पापड़ भी मैं तल ली हूँ। और दोस्तों ये सब चिप्स घर का बना हुआ नहीं है, मार्केट का है, हम लोग मार्केट से ही लाते हैं। और सबको बहुत ही अच्छा लगा था। और देखिए साबूदाना का पापड़ भी तला जा चुका है। और ये देखिए थाली तैयार है, चावल, कढ़ी, घिया की सब्जी, झिंगली चना की सब्जी और आलू घिया के पकोड़े, पापड़ साबूदाना का और चिप्स। और ये देखिए बहुत ही अच्छा लगा था सबको खा के। लेकिन दे, देखिए अभी दोबारा अभी तल ही रही हूँ पकोड़े। और क्या करूँ, रिया को खाने का मन ही नहीं हो रहा था, वो पढ़ाई के टेंशन के मारे सिर्फ चावल कढ़ी खाई, पकोड़े खाना ही नहीं चाहिए और बुक पढ़ते हुए खा रही है। ये देखिए बच्चे लोग का, मैं क्या करूँ, आजकल के बच्चे तो देखिए ऐसे ही होते हैं।
दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा? अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए take care and bye bye.